नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार पुनः आपका हमारे YouTube channel triple nine Songara में। एक ऐसा गांव जहां एक बार आने मात्र से मिट जाएगी आपकी गरीबी। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सत्य सुना। एक ऐसा गांव है जहां मात्र जाने से ही आपकी गरीबी दूर हो जाती है। ये गांव है Uttarakhand का। तो चलिए ले चलते हैं आपको आज Uttarakhand के उस गांव की रोचक कहानी की ओर। कहानी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। आपके क्षेत्र में अगर कोई इस तरह की घटना या कोई पौराणिक रहस्यमयी कहानी है तो आप हमें ज़रूर शेयर कर सकते हैं। अगर आप गरीब हैं तो Uttarakhand के इस गांव में आइए। यहाँ शिवजी की ऐसी महिमा है कि जो भी आता है उसकी गरीबी दूर हो जाती है। यही नहीं, इस गांव को श्राप मुक्त जगह का दर्जा भी प्राप्त है। हिंदू धर्म में ऐसी मान्यता है कि व्यक्ति के जीवन में जो भी कष्ट हैं वह उसके द्वारा किए गए पापों के चलते होता है। यहाँ आने पर व्यक्ति सभी पापों से मुक्त हो जाता है। यह जगह है Uttarakhand के चमोली जिले में स्थित देश का सबसे अंतिम गांव माणा गांव। यहीं पर माना पास है जिससे होकर भारत और तिब्बत के बीच वर्षों से व्यापार होता रहा है। पवित्र बद्रीनाथ धाम से तीन किलोमीटर आगे भारत और तिब्बत की सीमा स्थित है। यह गांव का नाम भगवान शिव के भक्त मणिभद्र देव के नाम पर पड़ा था। Uttarakhand संस्कृत अकादमी हरिद्वार के उपाध्यक्ष पंडित नंद किशोर पुरोहित बताते हैं कि इस गांव में आने पर व्यक्ति स्वप्न दृष्टा हो जाता है, जिसके बाद वह होने वाली घटनाओं के बारे में जान सकता है। डॉक्टर नंद किशोर के मुताबिक माणिक शाह नामक एक व्यापारी था जो शिव का बहुत बड़ा भक्त था। एक बार व्यापारिक यात्रा के दौरान लुटेरों ने उसका सिर काटकर कत्ल कर दिया था, लेकिन उसके बाद भी उसकी गर्दन शिव का जाप करती रही थी। उसकी श्रद्धा से प्रसन्न होकर शिव ने उसके गर्दन पर वराह का सिर लगा दिया। इसके बाद माना गांव में मणिभद्र की पूजा की जाने लगी। शिव ने माणिक शाह को वरदान दिया कि माणा आने पर व्यक्ति की दरिद्रता दूर हो जाएगी। डॉक्टर नंद किशोर के मुताबिक मणिभद्र भगवान से बृहस्पतिवार को पैसे के लिए प्रार्थना की जाए तो अगले बृहस्पतिवार तक मिल जाता है।
इसी गांव में गणेश जी ने व्यास ऋषि के कहने पर महाभारत की रचना की थी। यही नहीं, महाभारत युद्ध के समाप्त होने पर पांडव द्रौपदी सहित इसी गांव से होकर ही स्वर्ग को जाने वाली स्वर्गारोहिणी सीढ़ी तक पहुंचे थे। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें लाइक कमेंट शेयर करके ज़रूर बताएं। आपका दिल से आभार रहेगा। धन्यवाद।